इतने बड़े बड़े नाम के आने के बाद भी, इतने बड़े बड़े स्टार्स के होस्ट करने के बाद भी शो सिर्फ 0.6 की टीआरपी ही लेकर आ पाया है। zee TV आज के समय में टीआरपी रेटिंग्स में जितने रिजल्ट चाहता है उतने नहीं पा पा रहा एंड इनकी जो लीडरशिप है चेंजेस तो काफ़ी कर रही है टाइम स्लॉट्स को लेकर, कई चीज़ों को लेकर, लेकिन उतने रिजल्ट्स इनको नहीं मिल पा रहे हैं। आज के समय में zee TV उस लेवल पे नहीं है जिस लेवल पे कलर्स टीवी है, जिस लेवल पे स्टार प्लस है। वो चैनल्स इंडिया के सबसे ज़्यादा मोस्ट वॉच्ड चैनल्स हैं। एक टाइम पे zee TV भी वहाँ हुआ करता था और इन वाले चैनल से तो पुराना भी है zee TV, लेकिन zee TV अब उस लेवल पे नहीं है, हम सब जानते हैं। zee TV को ज़रूरत है कई नए शोज़ की और अपनी एक ब्रांड चेंज की, यानी कि ब्रांड में कुछ ना कुछ नया लेकर आएँ, revamp करें, स्ट्रेटेजी रीब्रांडिंग करें पूरी अच्छी तरीके से। लोगो नया भी हो सकता है, उसमें कई नए शोज़ भी हो सकते हैं, नई टैगलाइन हो सकती है। तो zee TV वालों को revamp करने की जो ज़रूरत है वो काफ़ी क्लियर है एंड अब इनको revamp कर लेना चाहिए एंड अपना ऑरेंज सा जो काफ़ी सिंपल सा लुक है उसको बदलकर कुछ इनोवेटिव, कुछ स्टाइलिश भी कर लेना चाहिए। कमेंट्स में बताइए zee TV के जो भी फैंस हैं आप लोग इस चीज़ से एग्री करते हैं या फिर नहीं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, पसंद आया तो शेयर कर दीजिए ज़ी के फैंस के साथ। कमेंट्स में बताइएगा अपनी राय इसके बारे में। zee TV के ऐसे और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल नोटिफिकेशन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। फिलहाल के वीडियो में इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए चलता हूँ, गुड बाय।